नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं कृषि जागरण में बांदा से Saket Awasthi. इस समय देहात क्षेत्र आप पहुंचे हैं और लाही की फसल की कटाई हो चुकी है। आपको दिखाना चाहूँगा कि ये लाही की फसल है जो कि सूखने के उपरांत किसान के माध्यम से इसको काट करके एकत्रित करने का काम किया है। बताया जा रहा है कि इसको अभी सूखने के लिए और रखा गया है, क्योंकि समय से पहले ही जो है कुछ लाही इसमें पक गई थी और कुछ हरी थी, जिसको एक साथ काट करके किसान ने एकत्रित करके एक जगह पर रखा है। अब इसकी मड़ाई की जाएगी, अर्थात थ्रेसरिंग की जाएगी। थ्रेसरिंग के उपरांत इसमें जो भी गल्ला अर्थात जो है लाही प्राप्त होगी, उसका उपयोग किसान अपने यूज के लिए या बिक्री के लिए कर सकते हैं। जैसा कि लाही अर्थात सरसों की फसल एक तिलहन तिलहन के रूप में प्रयोग की जाती है और इस फसल की बुआई माह नवंबर में की जाती है। ज़्यादातर लाही का लाही की पैदावार के लिए अधिक इस्तेमाल करने के लिए सिंगल केवल खेत में अर्थात अकेले ही लाही का बुआई करके अधिक से अधिक उत्पादन किया जा सकता है। और कुछ किसानों के माध्यम से गेहूं की कुड़ में तथा मसूर की कुड़ में और अन्य फसलों की कुड़ में भी डाल करके इसको पैदा करते हैं, लेकिन उसकी पैदावार कम होती है। ज़्यादातर अधिक मात्रा में लाही की उपज को देखने के लिए और पैदा करने के लिए उसे सिंगल खेत में ही बोया जाता है। खासकर लाही की बुआई के लिए उचित मिट्टी दोमट और बलुई भी मानी जाती है, क्योंकि इस मिट्टी पर सिंचाई के बाद नमी काफ़ी दिनों तक बनी रहती है, जिसके कारण फसल अच्छी तरीके से होती है। फ़िलहाल खाद के लिए इसमें ऑर्गेनिक खाद अर्थात गोबर की खाद अति महत्वपूर्ण है। अगर वो मिल जाती है तो खेतों की उर्वरक क्षमता भी अधिक बनी रहती है, अन्यथा जो रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाता है उससे फसलों में उत्पादन में तो अधिक प्रभाव पड़ता है, लेकिन खेतों की मिट्टी पर उसका दुष्परिणाम भी कुछ दिनों के बाद देखने को मिलता है। लाही की फसल, सरसों की फसल को समय रहते हुए बोने के उपरांत इसकी अधिक पैदावार की जाती है और ख़ासकर इनकी देखरेख फसल माह नवंबर में बोने के उपरांत जब लाही के पौधे कुछ अंतराल में बड़े होते हैं तो समय समय रहते हुए इसकी पौधों की साफ सफाई अर्थात गुड़ाई की जाती है। जो खरपतवार होते हैं उनको निकाल करके बाहर फेंका जाता है कि लाही अच्छी तरीके से विकसित हो जाए और अच्छा उपज दे, जिसके वजह से किसानों को चाहिए कि लाही की फसल को उत्पादन अधिक करने के लिए उसकी समय समय पर गुड़ाई और खरपतवार को निकालते रहना चाहिए, जिससे लाही की उत्पादन क्षमता में बढ़ोतरी होती है। ऐसे ही वीडियो हम किसानों को जागरूक करने के लिए, उन तक पहुंचाने के लिए अपने संस्थान कृषि जागरण के माध्यम से बनाते रहेंगे। मैं बांदा से कृषि जागरण के लिए Saket Awasthi.